Welcome to study in depth. इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं some natural phenomena के बारे में। ये चैप्टर 15 है, class 8 की साइंस की वीडियो है, ठीक है। और साइंस में फिजिक्स पार्ट की वीडियो है और प्राची बुक से मैं पढ़ा रहा हूँ। और अगर आप आपके स्कूल में कोई भी बुक्स चल रहे होंगे अलग पब्लिकेशन का तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। टॉपिक जो मैंने यहाँ लिखा है लगभग आपको सेम है। ये पार्ट वन वीडियो बन रहा है, पार्ट टू वीडियो भी अपलोड किया जाएगा, उसमें earthquak के बारे में बेसिकली बताया जाएगा। अभी हम लोग यहाँ पे जानेंगे Natural Phenomena. इसमें हम लोग लाइटनिंग और static electricity को देखेंगे, charging by rubbing, types of charges, transferofcharge, benjamin Franklin's experiment और लाइटनिंग और thunder के बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। लाइटनिंग और static electricity होते क्या है इसके बारे में समझेंगे, लेकिन इससे पहले हम लोग थोड़ा सा इसका एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं कि एक्चुअल में ये लाइटनिंग जो हमारा some natural phenomena है इसका कहने का मतलब क्या है। तो देखो बाबू, हमारा जो एनवायरनमेंट है ना, हमारा जो एटमोसफेयर है, उस एटमोसफेयर में बहुत सारे ऐसे चीज होते रहते हैं, ठीक है, जो एक बाय नेचर होते हैं, नेचर के थ्रू होते हैं, ठीक है। जैसे कि लाइटनिंग, जो बिजली कड़कती है, बादल गरजते हैं, तो ये एक, ये एक हमारा Natural Phenomena हो गया, ठीक है। उसी तरह से जो earthquak होते हैं ना, भूकंप जो आता है, वो भी हमारा नेचर के थ्रू होता है। तो इसीलिए इस चैप्टर में हम लोग को Natural Phenomena के बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे, एक आपका चार्ज होता है, एक आपका अनचार्ज होता है। जैसे कि ये जो हमारे पास एक चौक है, ठीक है, जिससे हम लोग लिखते हैं, बेसिकली ये चार्ज नहीं होता है, लेकिन हम क्या करेंगे, आ, ये जो है ना, आ, इसको अगर हम रब करेंगे तो ये क्या हो जाता है, चार्ज हो जाता है, ठीक है। लेकिन ये इसको रब नहीं करेंगे, मेरे पास एक पेन है, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये पेन है हमारे पास, और ये पेन प्लास्टिक का बना हुआ है, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा क्या है, इंसुलेटर है। इंसुलेटर मतलब आप लोग समझते क्या होता है, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो ना करे। अगर हमारे पास एक वायर है जिसमें करंट फ्लो कर रहा है, अगर इसको हम यहाँ पे टच करवाते हैं, बेसिकली हम इसको यहाँ पे टच करते हैं तो क्या होगा, क्या हमको करंट लगेगा? नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि ये वाला बॉडी जो है ना, आ, आ, इंसुलेटर है, कंडक्टर नहीं है, ठीक है। तो हम इसको, इसको भी चार्ज कर देंगे। अब कैसे चार्ज करेंगे अभी आप लोग देखोगे, ठीक है। मेरे पास कुछ पीस ऑफ पेपर्स हैं, I am showing you, see, कुछ पीस ऑफ पेपर्स हैं और ये पीस ऑफ पेपर्स आपको दिख रहा होगा। अभी देखो इसमें हम टच करें, क्या ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है? नहीं अट्रैक्ट कर रहा है। जब हम इसको अपने ड्राई हेयर में रब करते हैं कुछ देर तक, और जब इसको रब करने के बाद आप देखोगे हम इसको नजदीक लेकर जाएंगे पीस ऑफ पेपर से, तो ये क्या करेगा, इसको अट्रैक्ट करेगा। आप देख रहे हो ये अट्रैक्ट किया, कुछ देर तक अट्रैक्ट करेगा और कुछ देर बाद ऑटोमेटिक ये नीचे चला गया। क्यों? क्योंकि इसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर रहा है, इलेक्ट्रिकल चार्ज हो गया। ये बॉडी हमारा क्या हो गया, चार्ज हो गया। तो ओनली इंसुलेटर को ही हम रब करके चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज के बारे में भी हम लोग यहाँ पे जानेंगे। ओके, तो एग्जाम्पल से आपको समझा रहे हैं, क्योंकि एग्जाम्पल से दिया हुआ था बुक्स में, तो आपको हम एग्जाम्पल से समझा रहे हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है ना।
इसमें आपका दिया हुआ लाइटनिंग है ना, और static electricity. तो static electricity होते क्या है और लाइटनिंग होगा क्या? तो लाइटनिंग जो बेसिकली बिजली जो कड़कती है ना, जब क्लाउड्स भी हमारे क्या हो जाते हैं, जैसे हम इसको रब किए ना तो चार्ज हो जाते हैं, उसी तरह से क्लाउड्स भी चार्ज होते हैं, तब जाकर ये क्या होता है, बिजली कड़कती। कुछ एग्जाम्पल्स हैं हमारे बुक्स में, आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं। जैसे कि आप घर में कॉम्ब वगैरह होगा आपका, ठीक है, कंघी लगाते होंगे तो आप कॉम्ब करते होंगे अपने हेयर को, तो उस टाइम क्या होता है कि वो प्लास्टिक से बना हुआ है, तो जब प्लास्टिक से बना हुआ मटेरियल जो इंसुलेटर है उसको जब हम रब करते हैं तो चार्ज हो जाता है बेसिकली, और दूसरे बॉडी अनचार्ज बॉडी को क्या करना चाहेगा, अट्रैक्ट करना चाहेगा, ठीक है। एक आपका बॉडी चार्ज है, जैसे कि हम अभी रब किए पेन को तो हमारा बॉडी, वो बॉडी हमारा क्या हुआ, चार्ज हो गया। अब हमारा एक दूसरा बॉडी था जो पीस ऑफ पेपर था, तो ये एक अनचार्ज बॉडी है हमारा। अनचार्ज मतलब इसको तो हम रब करके चार्ज नहीं ना किए, तो अनचार्ज बॉडी जो चार्ज बॉडी होता है ना, वो अनचार्ज बॉडी को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है, ठीक है। अब ये चार्ज कैसे हुआ हमारे इंसुलेटर, जब हम इसको रब किए तब। अब देखो जब हम किसी चीज को रब करते हैं ना, तो रब करने के बाद जो उसमें चार्ज फ्लो करता है, ठीक है, जब उसमें इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर रहा है तो उस टाइम इलेक्ट्रिसिटी को हम लोग क्या बोलेंगे, static electricity बोलेंगे, ठीक है। तो यही हमारा क्या होता है, static electricity उसी को बोलते हैं जब हम किसी भी बॉडी को, ये पेन है, इस बॉडी को हम रब किए, अब इसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करना स्टार्ट किया, तो इस दौरान जो इसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर रहा है ना, इसको, उस इलेक्ट्रिसिटी को ये क्या कहें, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, static electricity. लेकिन एक चीज और है, static electricity जो होते हैं वो आपका कंटिन्यूअसली फ्लो नहीं करता है। अब कैसे नहीं कंटिन्यूअसली फ्लो करेगा, हम चार्ज किए, इसको यहाँ पे रब किए, कुछ देर तक सटा रहा, उसके बाद उससे पेपर नीचे गिर गया। अगर कंटिन्यूअसली फ्लो करता तो क्या पेपर नीचे गिरता? नहीं गिरता, क्योंकि ये चार्ज था। चार्ज इस, जैसे ही इसका जो चार्ज है अपना डिस्चार्ज हो गया वो कागज के जरिए, ठीक है, तो वो क्या कर दिया, अपने आप को नीचे गिर गया। तो ये कंटिन्यूअसली फ्लो नहीं करता है static electricity. तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि static electricity होते क्या है, ठीक है। अब नेक्स्ट आपका क्या है यहाँ पे, चार्जिंग बाय रबिंग। तो हम लोग इस चीज को जानते हैं कि चार्ज हम किसी भी चीज को रब करते हैं तो क्या होता है, चार्ज हो जाता है। एक तरह से यहाँ पे चार्जिंग बाय फ्रिक्शन भी हम इसको बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक तरह से आप देखो हम रब कर रहे हैं तो एक तरह से फ्रिक्शन भी लग रहा है ना उसमें। आप चलते हो तो चलने के दौरान क्या है हमारा, हम बैठते हैं, खड़े हैं, ये चौक यहाँ पे ऐसे है, तो ये फ्रिक्शन के कारण है। अगर फ्रिक्शन नहीं रहता ये दोनों के बीच में तो क्या होता है, ये चौक यहाँ से स्लिप कर जाता। जहाँ पे फ्रिक्शन लेस रहता है वहाँ पे देखते होंगे जैसे टाइल्स वाला एरियाज में, और वहाँ पे पानी गिरा दो तो फ्रिक्शन लेस हो जाता है, आप चलते हो तो गिर जाते हो। क्यों? क्योंकि वहाँ पे फ्रिक्शन नहीं होता है। तो फ्रिक्शन के कारण भी क्या होता है, चार्ज होता है।
अब कभी-कभी गाड़ी जो चक्का मूव करती है तो चक्का में अगर फ्रिक्शन लगना स्टार्ट कर दे तो चक्का को आप टच करोगे तो पूरा गर्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो बॉडी हमारा चलकर वो फ्रिक्शन के कारण गर्म हो जा रहा है, तो ऐसा होता है। तो ये हम बोल सकते हैं charging by rubbing, that means charging by friction. और जब चार्ज हम कोई बॉडी को करते हैं तो उस दौरान कौन सा इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है, static electricity फ्लो करता है। ठीक है बात, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो हमारे पास ये प्लास्टिक हो गया, हार्ड रबर हो गया, ग्लास हो गया, इन सब बॉडी को हम लोग क्या कर सकते हैं, चार्ज कर सकते हैं। ये सब हमारा इंसुलेटर है, रब करके हम इनको क्या कर सकते हैं, चार्ज कर सकते हैं और इसमें हम static electricity फ्लो करवा सकते हैं। ठीक है बात, कोई दिक्कत? ओके, अब हमारा नेक्स्ट क्या है, टाइप्स ऑफ charges. इसको समझने से पहले कुछ इसमें पॉइंट्स थे जो कि आपको एक और एग्जांपल्स हम बता रहे हैं। और एग्जांपल है जैसे कि अब बलून्स होगा आपके पास, इन्फ्लेटेड बलून मतलब फूला हुआ बलून्स, आप देखे होंगे बलून्स कभी हमेशा फुलाते होंगे। तो फूला हुआ बलून्स को क्या करोगे कि आपके पास वुलन क्लोथ तो होगा ही, वुलन क्लोथ इसको क्या करो, रब करो। ठीक है, अब रब करने के बाद क्या होगा कि ये बॉडी हमारा चार्ज हो जाएगा। तो ये जो बलून है, ठीक है, रबर से बना हुआ है, इंसुलेटर है, तो ये बॉडी हमारा क्या हो जाएगा, चार्ज होगा। अब इसको हम बलून को जाकर वॉल के वॉल के पास हम क्या करेंगे, उसको टच करवाएंगे तो वो उससे सटा रहेगा, कुछ देर तक वो क्या रहेगा, उससे सटा रहेगा। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि इसमें static electricity फ्लो कर रहा है। क्यों static electricity फ्लो किया? जब हम इसको रब किए तो static electricity यहाँ पे फ्लो करना स्टार्ट हो गया। ठीक है, that means कि इसमें चार्ज हो गया, ये बॉडी हमारा चार्ज हो गया। वॉल में इसको टच करवाएं तो सट जा रहा है, कुछ देर तक सटा रहेगा, जब तक ये इससे इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगा तब तक, क्योंकि static electricity कंटिन्यूअसली फ्लो नहीं करता है। तो इसमें जब तक चार्ज रहेगा बॉडी तब तक वो सटा रहेगा, बाकी वो जब जैसे ही डिस्चार्ज हुआ वो खत्म हो जाएगा, बॉडी वो उसके कांटेक्ट में है, वॉल के कांटेक्ट में, तो ये डिस्चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा और जब डिस्चार्ज होगा तो उससे हट जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ हम देख लिए। और एक हमारे बेंजामिन फ्रैंकलिन थे जिनके बारे में हम आपको एक्सपेरिमेंट के बारे में बताएंगे, लेकिन इससे पहले एक चीज़ और हमको डिस्कस, डिस्कस करना है। 1752 में क्या हुआ था कि ये जैसे नाइलॉन और एक्रेलिक का क्लोथ्स का भी सेम फेनोमेना होता था जैसे लाइटनिंग में होता था। जब हम लोग उस कपड़ा को पहनकर पहनते हैं फिर खोलते हैं तो उससे चट चिट का आवाज़ आता है। ठीक है, स्पार्कलिंग लाइट भी होता है डार्क रूम में जाओगे तो। यही फेनोमेना भी देखने को मिला था, वो ऐसा दिखाए थे, ठीक है ना, कि जब वो कपड़ा को खोल रहे थे, मतलब देख रहे थे खोलकर, तो उससे आवाज़ आ रही थी चट चिट का, प्लस में स्पार्कलिंग लाइट फ्लैशिंग टाइप आ रहा था। तो ये सब चीज़ वहाँ पे वो दिखाए थे बेंजामिन फ्रैंकलिन। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ charges के। तो देखो हमारे पास दो टाइप्स के charges होते हैं, एक आपका निगेटिव चार्ज होता है, एक हमारा postivecharge होता है। ठीक है, जिसको हम लोग प्लस से डिनोट करते हैं और पॉजिटिव को प्लस से और निगेटिव को माइनस से डिनोट करते हैं। और देखो चार्ज का जो एसआई यूनिट होते हैं ना, चार्ज का जो एसआई यूनिट होता है वो आपका coloumb होता है। ठीक है, इस बात को आप लोग याद रखेंगे। ठीक है, coloumb होता है।
चार्ज का एसआई यूनिट आपका क्या होता है, coloumb होता है। ओके, नेक्स्ट अब हम बात करते हैं transferofcharge. देखो जब हम क्या करते हैं, जैसे ये बॉडी है हमारा, जैसे कि पेन को हम क्या किए थे, चार्ज किए थे, बार बार हम इसी का एग्जांपल दे रहे हैं क्योंकि मेरे पास अभी फिलहाल यही है। तो अब देखो इसको हम चार्ज किए थे, तो इसको चार्ज करने के बाद इस बॉडी से दूसरे बॉडी में जब हमको चार्ज को ट्रांसफर करना होगा तो कैसे ट्रांसफर करें, तो उसके लिए हमको मेटल कंडक्टर चाहिए। अब मेटल क्या होता है, मेटल का कंडक्टर चाहिए, कंडक्टर उसको बोलते हैं जिसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करे, ठीक है, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करे। अभी मेरे पास कुछ ऐसा चीज़ नहीं है जिस जो मेटल का बना हुआ है अगल बगल, तो हम आपको दिखाते हैं। मेटल का चीज़ जिसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है, आपके घर में बहुत सारे चीज़ होंगे, जैसे वायर हो गया, वायर भी आपका मेटल्स होते हैं, तो वो क्या है उसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर रहा है, ठीक। तो मेटल के थ्रू क्या होता है ना कि चार्ज जो होता है ट्रांसफर होता है एक बॉडी से दूसरे बॉडी में, ठीक है, एक बॉडी से दूसरे बॉडी में चार्ज क्या होता है, ट्रांसफर होता है जब उसमें हम मेटल देंगे। तो इसमें एक एक्सपेरिमेंट भी देखा गया था जो कि आपके बुक में दिए दिए भी होंगे। एक ऐसे लिया गया था, ऊपर में ये कार्टून लगा दिया गया था, एक मेटल का यहाँ पे कंडक्टर लगाया गया था और उसको यहाँ पे कुछ इंसुलेटर को क्या किया गया था यहाँ पे आ, इसमें हैंग कर दिया गया था। अब ऊपर से जब हम इसको चार्ज कोई भी बॉडी को स्केल हो गया या फिर कोई प्लास्टिक या कुछ भी चीज़ को चार्ज करते थे, हम यहाँ पे टच करवाते थे, तो ये चार्ज क्या हो रहा था, इसके थ्रू ट्रांसफ़र हो रहा था। तो सेम चार्जेस जब आते थे तो ये क्या करता था, रिपेल करता था और अनदर चार्जेस फिर छोड़ देते, तो ये क्या होता है इसमें पॉजिटिव नेगेटिव, तो उसके कारण क्या होगा, ये अट्रैक्ट करता है। और एक चीज़ और हम लोग देखेंगे टाइप टाइप्स ऑफ चार्जेस में पॉजिटिव, अगर हम लोग पॉजिटिव पॉजिटिव को आपस में लाएंगे तो ये क्या करेगा, आपस में रिपेल करेगा, ठीक है, मतलब दूर भेजे भेजेगा, आपस में नहीं सटने देगा। सटाओगे तो स्पार्कलिंग लाइट होगा, माइनस प्लस को करोगे तो क्या होगा, ये हमारा अट्रैक्ट करेगा दोनों को, और प्लस में माइनस माइनस को भी आप साथ में रखोगे तो भी क्या होगा, ये रिपेल करेगा। तो ये सब चीज़ यहाँ पे देखने को आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे क्या हो रहा है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं, देखिए हमारे नेक्स्ट क्या है, benjamin franklin experiment. अब देखो ये एक एक्सपेरिमेंट किए थे और एक्सपेरिमेंट में ये क्या दिखाया था बेसिकली, जैसे कि ये आ, क्या देखे थे कि जो हमारा लाइटनिंग होता है, ठीक है, जो लाइटनिंग होता है ऊपर बादल कड़ा गरजता है और जो हाँ जो sparkling type light flashes type होते हैं थंडरी डे में, तो उस दौरान ऐसा क्यों होता है? तो ये इसलिए ऐसा होता है क्योंकि जो हम लोग जैसे कि आ, ये माना गया है कि कैसे हम लोग कोई भी बॉडी को चार्ज कर रहे हैं, तो चार्ज करने के बाद उसमें static electricity फ्लो कर रहा है, तो एज इट इज़ क्लाउड्स भी क्या हो जाते थे, चार्ज हो जाते थे रैनी सीजन में। और उसी के चार्ज होने के कारण वो अपने आप को जब डिस्चार्ज करता था तो उस टाइम क्या होता था कि लाइटनिंग प्रोड्यूस होती थी, लाइट प्रोड्यूस होता था, ठीक है। तो अब ये लाइट प्रोड्यूस कैसे होता था, उस, इस, ये एक्सपेरिमेंट करके क्या देखे थे कि ताकि इनको ऐसा पता चला कि क्लाउड्स भी चार्ज होते हैं, ठीक है। तो एक्चुअल में ये क्या देखे थे कि एक्सपेरिमेंट में ये क्या किया कि एक काइट बना, ठीक है, एक काइट बना और ये काइट है ना सिल्क का बना हुआ था पूरी तरह से, और थ्रेड्स एक लगाए इसमें, और एक इसमें मेटल का की को भी ये लगाए थे, मेटल का बना हुआ की भी एक लगाए हुए थे, और मतलब कि ये कंडक्टर हो गया आपका जिसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करता है, ठीक। और ये क्या किया कि इसको स्काई में उड़ा दिए, है ना, स्काई में इसको उड़ा दिए, क्लाउड्स तक ले गए ऊपर, थंडरी डे में ऐसा किए थे। और जब कभी भी बादल गरज रहा था, जब कभी लाइटनिंग हो रही थी, तो उस दौरान ये क्या ऑब्जर्व कर रहे थे कि जो लाइटनिंग था इससे पास होकर, इंसुलेटर से पास होकर आ रहा था इनके पास, और इनको क्या लग रहा था, शॉकिंग लग रहा था। इलेक्ट्रिसिटी का शॉक कैसे लग रहा था, उस तरीका से टच किए हुए थे, और शॉक लगकर इनका बॉडी से पास होकर कहाँ पे जा रहा था, अर्थ में जा रहा था, ठीक है, अर्थ में जा रहा था। और फिर उसके बाद थोड़ा देर बाद ये देखें कि ये जो मेटल का बना हुआ जो की था ये एक्चुअल में क्या हो जा रहा था, वार्म हो जा रहा था, गर्म हो जा रहा था, ठीक है। तो ये चीज़ ये ऑब्जर्व किया और इसके थ्रू इनको पता चला कि जो हमारे क्लाउड्स होते हैं रैनी सीजन में बेसिकली चार्ज हो जाते हैं, इसी के कारण क्या होता था कि जो लाइटनिंग प्रोड्यूस होता है और साउंड भी प्रोड्यूस होते हैं, थंडरी जिसको थंडर बोलते हैं। तो इस एक्सपेरिमेंट से इनको ये पता चला था। और जो लाइटनिंग था ऊपर से जो हमारा इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी था वो फ्लो करके डाउनवर्ड की तरफ आता था, नीचे की तरफ आता था, इनको शॉकिंग देकर अर्थ में चला जाता था। तो इस तरीका से जो क्लाउड्स होते थे वो डिस्चार्ज कर रहे थे अपने आप को, है ना। तो ये एक्सपेरिमेंट इन लोग ने किया था और इससे ये 1752 में ऐसा हुआ था और इससे पता चला कि क्लाउड्स भी हमारे चार्ज हो जाते हैं। तो आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा कि जो बेंजामिन फ्रैंकलिन थे वो कैसे एक्सपेरिमेंट किए और इनको कैसे पता चला कि क्लाउड्स भी चार्ज होते थे। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो बचा हुआ है एक्चुअल में वो हमारा लाइटनिंग और थंडर है। अब ये लाइटनिंग थंडर है क्या, अब इसमें हम लोग देखेंगे कि एक्चुअली तो ये तो एक्सपेरिमेंट करके देख लिए, लेकिन जो हमारा एक्चुअल में जो चार्ज होता था क्लाउड्स वो कैसे चार्ज होता है, जो स्काई में हमारे एटमॉस्फेयर में जो हमारे क्लाउड्स हैं वो एक्चुअल में कैसे चार्ज होते हैं, उस चीज़ के बारे में हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो आप जानते हो कि एटमॉस्फेयर में हमारे बहुत सारे क्लाउड्स हैं, एक जैसा क्लाउड्स नहीं है, एक क्लाउड्स नहीं है। और ये जो क्लाउड्स होते हैं हमारे atom से मिलकर बने हुए होते हैं, क्योंकि atom से मिलकर मॉलिक्यूल्स बनता है, मॉलिक्यूल्स से मिलकर मैटर बनते हैं। Matter anything which occupies space and has mass is called matter. जो भी आपके अगल बगल है, जो स्पेस को घेरता है, जगह को घेरता है, जिसका कुछ वेट हो, वो हमारा मैटर कहलाता है। जो हर एक मैटर्स मैटर्स होते हैं हमारे सराउंडिंग में तीन फॉर्म में मैटर्स कंसिस्ट होते हैं। एक आपका सॉलिड में हो गया, दूसरा लिक्विड में और एक गैस में। तो हमारे क्लाउड्स जो हैं लिक्विड फॉर्म में होते हैं, क्योंकि यहाँ टाइनी ड्रॉपलेट ऑफ वाटर से कंटेन किए हुए रहते हैं, तो हमारा क्या बनाता है, क्लाउड्स बनाता है। अब ये जो क्लाउड्स है आपका बेसिकली क्या है कि टाइनी ड्रॉपलेट, ये वाटर है, तो वाटर हमारा क्या है, लिक्विड फॉर्म में है, तो ये भी हमारा मैटर हुआ। और atom जो होता है ना, atom में ही पॉजिटिव और निगेटिव कंटेंट charges रहते हैं, proton nuetron रहते हैं। उसके बारे में भी आपको एक स्पेशल वीडियोस बनाकर आपको बता देंगे proton nuetron के बारे में कि charges कैसे होते हैं। आप देखो एक थोड़ा सा हम बता ही देते हैं, इसमें एक सेल हो गया, ये हम बड़ा सा बना, ये एक्चुअली atom का फिगर है जो कि एकदम छोटा होता है। Atom हम उसको बोलते हैं जिसको हम फर्दर डिवाइड नहीं कर सके, इतना चूर करेंगे कि उसको हम फिर आगे डिवाइड नहीं कर पाते हैं, उसी को हम लोग atom बोलते हैं। तो यहाँ पे प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन होता है, ठीक है। तो प्रोटॉन हमारा पॉजिटिव चार्ज रहता है। उसके बाद एक सेल होता है हमारा, जो कि एक इनर सेल होता है, एक आउटर सेल होता है। इसमें अब सारे electron होते हैं, जो कि electron हमारा क्या होता है, निगेटिव होता है। हर एक बॉडी में क्या होता है, पॉजिटिव निगेटिव होता है, ठीक है। तो इस तरीका से था फिगर। बाकी हम नेक्स्ट टाइम आपको बताएंगे स्पेशल वीडियो बनाकर इसका। अब देखो ये जो क्लाउड्स होते हैं आपस में कैसे चार्ज होते हैं। ऊपर में आप जानते हो एयर तो होंगे ही, एयर होंगे, तो एयर में क्या होंगे, बहुत कुछ कुछ डस्ट पार्टिकल्स भी होंगे, कार्बन भी होंगे, और भी बहुत सारे पार्टिकल्स इसमें मिक्स रहते हैं एयर में। एयर मिक्सचर ऑफ एयर, बहुत सारे चीज़ का मिक्सचर होता है गैस का, तो तब जाकर एयर बनता है, ठीक है। तो ये क्या होता है कि क्लाउड्स उस टाइम क्या होता है कि हवा चलते रहती है तो क्लाउड्स भी मूव करते हैं। मूव होने के कारण क्या है कि ये क्लाउड्स एक हवा से टकराती है, हवा से क्या होता है, रब हो जाता है, ठीक है, रब होता है, एक दूसरे से टकराता है। तो जब ये रब होगा तो ये क्लाउड्स है ना, पार्टिकुलरली सभी क्लाउड्स आपस में चार्ज हो जाते हैं, ठीक है। और ऊपर में क्लाउड्स के ऊपर अपर वाला में पॉजिटिव रहते हैं charges और नीचे वाला में निगेटिव रहते हैं, ठीक है। ऐसे सभी क्लाउड्स में होते हैं। और जब ये चार्ज होते हैं तो चार्ज होने के बाद कैसे चार्ज हुआ, एयर के थ्रू रब होकर चार्ज हुआ। अब एयर के थ्रू रब होकर जब ये चार्ज हुआ तो चार्ज होने के बाद क्या है कि अब ये अपने आप को डिस्चार्ज करने के लिए सोचेगा। तो डिस्चार्ज कैसे करेगा, ये चार्ज ए, ये एक क्लाउड से दूसरे क्लाउड्स में क्या करेगा, फ्लो करेगा। किसके जरिए, एयर के जरिए, ठीक है, थ्रू the air. Air के थ्रू क्या करेगा, एक एक क्लाउड से दूसरे क्लाउड्स में चार्ज को क्या करेगा, फ्लो करवाएगा, ठीक है। उस टाइम क्या होता है ना कि एयर एक तरह से मेटल का काम करता है, क्योंकि एयर तो हमारे इंसुलेटर है, ये कंडक्टर का काम करता है। और उस टाइम क्या होता है कि जो क्लाउड्स होते हैं एक क्लाउड से दूसरे क्लाउड्स में चार्ज को ट्रांसफ़र करता है, ठीक है। जब ट्रांसफ़र करेगा तो उसी दौरान क्या होता है कि ट्रांसफ़र के दौरान ही इलेक्ट्रिसिटी, ये लाइटनिंग प्रोड्यूस होता है, ठीक है, लाइटनिंग प्रोड्यूस होता है। दो चीज़ प्रोड्यूस होगा, एक आपका लाइट प्रोड्यूस होगा, और दूसरा आपका हीट प्रोड्यूस होगा। ऑब्वियस है जहाँ पे लाइट होगी वहाँ पे हीट होगी, ठीक है। तो लाइटनिंग जो प्रोड्यूस हो रहा है उसी को हम लोग लाइटनिंग बोलते हैं, बिजली कड़कना बोलते हैं। और जब लाइटनिंग प्रोड्यूस होगा तो हीट तो ऑब्वियस है कि प्रोड्यूस होगा। और जब हीट प्रोड्यूस होगा तो हीट के कारण क्या है कि एटमॉस्फेयर में जो एयर होंगे वो क्या हो जाएगा, वार्म हो जाएगा, पूरी तरह से गर्म हो जाएगा। अब ये जब गर्म होगा तो गर्म होने के कारण क्या है कि एयर में आपको ये चीज़ पता होगा कि कोई भी चीज़ को हम गर्म करते हैं थोड़ा सा वो क्या होता है, एक्सपेंड करता है, ठीक है। आप वाटर को भी गर्म करते हैं तो वाटर भी क्या होता है, एक्सपेंड होते हैं। अब जैसे एयर है तो एयर गर्म होने के बाद क्या होता है, एक्सपेंड होकर ऊपर जाने लगता है, इसलिए वेंटिलेशन बनाया हुआ रहता है ताकि गर्म हवा ऊपर से निकल जाए बाहर, ठीक है। तो यहाँ पे भी एयर होंगे तो एयर जब यहाँ पे हीट तो थोड़ा मोड़ा प्रोड्यूस नहीं करेगा, ज़्यादा मात्रा में हीट प्रोड्यूस करेगा। तो एयर क्या होगा कि पूरी तरह से क्या होगा कि आपका ये एक्सपेंड करेगा, अचानक से एयर में डिस्टर्बेंस हो जाएगी एक्सपेंड होने के कारण। और जब अचानक से डिस्टर्बेंस होगी तो उस टाइम एक साउंड प्रोड्यूस होता है एयर के जरिए, ठीक है। अब ये जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, थंडर बोलते हैं। और लाइट का स्पीड और साउंड के स्पीड के मुकाबले में लाइट का स्पीड क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो हमको लाइटनिंग फर्स्ट में दिखाई देता है, उसके बाद साउंड सुनाई देता है। क्यों साउंड क्यों सुनाई दिया? आप देख रहे हो चार्ज जो इसमें ट्रांसफर हुआ तो चार्ज ट्रांसफर होने के बाद एक क्लाउड से दूसरे क्लाउड में, उसी दौरान हमको लाइटनिंग प्रोड्यूस हो रहा है, जिससे लाइट और हीट प्रोड्यूस हो रहा है। हीट के कारण हवा में डिस्टर्बेंस हुआ, हवा एक्सपेंड हुआ अचानक, उसके कारण क्या है, साउंड प्रोड्यूस हुआ, जिसको हम लोग थंडर बोलते हैं। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि हम क्या क्या ये बताएं, कैसे चार्ज ट्रांसफर होते हैं। देखो ये जो क्लाउड्स होते हैं ना, क्लाउड्स वो अर्थ से भी क्या होता है कि अपने आप को चार्ज को ट्रांसफर करता है। जैसे कि क्लाउड्स टू क्लाउड्स चार्ज को ट्रांसफर किया तो उस दौरान बिजली कड़क रही है। दूसरा आपका क्या होता है, अर्थ के अर्थ के थ्रू भी ये अर्थ में ज़्यादातर निगेटिव charges कंटेन किए हुए रहते हैं, ठीक है। तो ये अपने आप को अट्रैक्ट करेगा, ऑपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट करके वो क्या करेगा, चार्ज को डिस्चार्ज करना चाहेगा क्लाउड्स। इसीलिए जो हाई राइज बिल्डिंग होते हैं ना, ऊंचे ऊंचे बिल्डिंग, उस पर एक मेटल का कंडक्टर लगाया हुआ रहता है, ठीक है। अब वो मेटल का कंडक्टर के थ्रू क्या होता है, उसी में चार्ज को डिस्चार्ज कर देता है। लेकिन मेटल का कंडक्टर के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे earthquak के साथ। अभी इतना ही इस वीडियो में। अगर इसमें अगर आपको कुछ डाउट होगा तो आप हमको बताइएगा, आपको वो चीज़ हम क्लियर कर देंगे। जाने से पहले कुछ थोड़ा सा आपको कुछ बता देते हैं। एक हम लोग जो चार्ज जो ट्रांसफ़र हो रहा था, तो एक आपका क्लाउड टू क्लाउड हुआ, ठीक है, क्लाउड टू क्लाउड, और दूसरा क्लाउड टू अर्थ, ठीक है। अर्थ के थ्रू भी ये क्या करता है, चार्ज डिस्चार्ज करता है। यहाँ से यहाँ गया तो उस दौरान भी बिजली, अ, लाइटनिंग प्रोड्यूस होगा, हीट प्रोड्यूस होगा, क्लाउड टू अर्थ होगा तो उस दौरान भी ऐसे होता है, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोग आज के सेशन में देखें। अगर आपको और भी कोई वीडियोस चाहिए, अच्छा वीडियोस लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा, और कोई और वीडियोस चाहिए तो कमेंट करके आप हमको बता दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट कीजिए, आपको वहाँ पे लाइटनिंग, अ, लाइटनिंग कंडक्टर और earthquak के बारे में पूरी डिटेल्स में बताया जाएगा। तब तक के लिए bye, take care, thank you.